हेलो दोस्तों, स्वागत है आप सभी का एक बार फिर से हमारे इस YouTube channel study platform पे। आज के इस वीडियो में बात करेंगे defence and strategic studies, जिसको आप मिलिट्री साइंस या फिर सैन्य विज्ञान के नाम से जानते हैं। पिछले वीडियो में यानी कि पार्ट 1 में हमने 54 क्वेश्चन किए हैं, अभी हम 55 से स्टार्ट करते हैं अपने, ठीक है। पार्ट 2 जिसको मैं बोल सकता हूँ, पेपर फर्स्ट के लिए वीडियो रहेगा, BA BSc दोनों के लिए वीडियो रहेगा, ठीक है। सारा सिलेबस जो है MCQ के नाम पे मैंने वन वर्ड क्वेश्चन इसमें लिखे हैं, तो सारा सिलेबस को पढ़ के, सारा सिलेबस को खुद से पढ़ के सारे इंपॉर्टेंट पॉइंट मैंने वहाँ से निकाले हैं, इसलिए आपको ये ऐसा नज़र आ रहा है, ठीक है। देखो, सबसे पहला क्वेश्चन आपके सामने आता है कि भारतीय वायुसेना की स्थापना कब हुई थी। तो भारतीय वायुसेना की स्थापना 8 अक्टूबर 1932 को हुई थी, याद रखिएगा। भारतीय वायुसेना की स्थापना कब हुई थी? 8 अक्टूबर 1932 को हुई थी। 8 अक्टूबर 1932 को भारतीय वायुसेना की स्थापना होती है। नेक्स्ट क्वेश्चन आपसे कह रहा है, भारतीय वायुसेना को रॉयल इंडियन एयरफोर्स की उपाधि किसने दी थी? भारतीय वायुसेना को रॉयल इंडियन एयरफोर्स की उपाधि मिली हुई है। जो रॉयल इंडियन एयरफोर्स की उपाधि है वो किसने दी थी भारतीय वायुसेना को? आंसर लगाएंगे जॉर्ज षष्ठम ने दी थी। कब दी थी? 1945 में दी थी। बर्मा युद्ध से प्रसन्न होकर, यानी कि जो वायुसेना थी, वायुसेना ने बर्मा युद्ध 1945 में एक प्रशंसनीय कार्य किया था, जिसके उपलक्ष्य में, जिसके विजय के सम्मान में जो है जॉर्ज षष्ठम ने क्या कहते हैं, वायुसेना को रॉयल इंडियन एयरफोर्स से सम्मानित किया था, ठीक है। सम्मान में बर्मा युद्ध 1945 के विजय के सम्मान में ये उपाधि इनको दी गई थी वायुसेना को। नेक्स्ट क्वेश्चन आपसे कह रहा है कि वायु शक्ति सिद्धांत विचारक कौन है, यानी कि वायु शक्ति सिद्धांत जो है वो किसका है? आंसर लगा देंगे जॉन जनरल ड्यूहेट का, ठीक है। जनरल ड्यूहेट का विचारक थे जनरल ड्यूहेट, या फिर इनका सिद्धांत था वायु शक्ति सिद्धांत। किसका सिद्धांत है? जनरल ड्यूहेट का। मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, नव प्रभुत्व का सिद्धांत किसने दिया? तो नव प्रभुत्व का सिद्धांत जो दिया था जनरल ड्यूहेट ने ही दिया था, इसको भी याद रखिएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन आपसे कह रहा है सामुद्रिक शक्ति के विचारक कौन है? तो सामुद्रिक शक्ति के विचारक हो जाएंगे एटी महान। एटी महान कहाँ के व्यक्ति थे? अमेरिकन थे, ठीक है, इस पॉइंट को भी याद रखिएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन आपसे कह रहा है रॉयल इंडियन नेवी की स्थापना की गई थी। तो रॉयल इंडियन नेवी की स्थापना 1934 में की गई थी, ठीक है। 1934 में रॉयल इंडियन नेवी की स्थापना की गई थी, कहाँ पे? बम्बई में की गई थी, ठीक है। 1932 में की गई थी आपकी भारतीय वायुसेना की स्थापना। भारतीय वायुसेना की स्थापना की गई थी आपकी 1932 में, और 1934 में की गई थी रॉयल इंडियन नेवी की स्थापना। दोनों पॉइंट को याद रखिएगा। ठीक 2 साल बाद ही वायुसेना की स्थापना होती है, इसके ठीक 2 साल बाद ही आपका रॉयल इंडियन नेवी की स्थापना हो जाती है 1934 में बम्बई में, ठीक है, इस बात को याद रखिएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन आपसे कह रहा है तेजस क्या है? तो तेजस जो होता है एक हल्का लड़ाकू विमान होता है, इस बात को याद रखिएगा। क्वेश्चन पूछेगा कि तेजस क्या है, तो हल्का लड़ाकू विमान, ठीक है। कि भारत का प्रथम विमान वाहक पोत था, तो भारत का प्रथम विमान वाहक पोत था, याद रखिएगा। विमान वाहक पोत जो था भारत का प्रथम, उसका नाम था विक्रांत, विक्रांत, ठीक है। और द्वितीय था विराट।
जो विमान वाहक पोत था, द्वितीय था विराट और प्रथम था विक्रांत, और वर्तमान में हो जाएगा विक्रमादित्य। तीनों पॉइंट को याद रखिएगा, तीनों पॉइंट मैंने कनेक्ट किए हैं, प्रथम, द्वितीय और वर्तमान। वर्तमान में हो जाएगा जो विमान वाहक पोत है विक्रांत, द्वितीय हो जाएगा विराट, प्रथम हो जाएगा विक्रांत। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन आपसे करा है INS चक्र क्या है? INS चक्र क्या है? पनडुब्बी, जिसे हम सबमरीन बोलते हैं। ठीक है, जो पनडुब्बी होती है उसको INS भी बोलते हैं। INS क्या है? तो पनडुब्बी है जिसे सबमरीन बोलते हैं। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन आपसे कह रहा है कि भारत का नेपोलियन किसे कहा जाता है? तो भारत का नेपोलियन जो है समुद्रगुप्त को कहा जाता है। मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। नेक्स्ट क्वेश्चन आपसे कह रहा है ऑन वॉर किसकी पुस्तक है? तो ऑन वॉर क्लॉजविट्स की पुस्तक है। Most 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 very most important question आपके सामने आ रहा है। क्लॉजविट्स की बहुत किताब है, तो जिसमें सबसे प्रसिद्ध किताब है वो हो जाएगी ऑन वॉर। एक और याद कर लीजिएगा प्रिंसिपल ऑफ वॉर। ठीक है, principle of war, on war दोनों अलग अलग किताबें हैं। किसकी किताबें? क्लॉजविट्स की किताबें। बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। इनका जन्म भी याद रखना, 1 जून 1780 को इनका जन्म होता है, 16 नवंबर 1831 को इनकी डेथ हो जाती है। दोनों पॉइंट को याद रखिएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन आपसे कह रहा है कि the art of war किसकी पुस्तक है? The art of war किसकी पुस्तक है? सुन त्ज़ु की पुस्तक है, चाइनीज जर्नल थी, इसको भी याद रखिएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन आपसे कह रहा है चीन रेड आर्मी का गठन कब और किसने किया था? तो चीनी रेड आर्मी का गठन जो है 22 अप्रैल 1918 को लियोन ट्रॉट्स्की द्वारा किया जाता है। ठीक है, लियोन ट्रॉट्स्की ने चीनी रेड आर्मी का गठन करते हैं। कब करते हैं? 22 अप्रैल 1918 को इसका गठन करते हैं। ठीक है, आपका जो मिलिट्री साइंस का एग्जाम पेपर रहेगा 5th semester का, वो मेरे इस नंबर पे आप सेंड कर सकते हैं जो आपको स्क्रीन पर नज़र आ रहा है। उसका आंसर की जो है मैं आपको एग्ज़ाम के बाद आपको मतलब कि नेक्स्ट डे बताने का प्रयास करूंगा। और वीडियो को लाइक करके चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कर लीजिएगा और वीडियो को अपने सभी दोस्तों के साथ शेयर ज़रूर कीजिएगा, ये मेरी आपसे रिक्वेस्ट रहेगी। ठीक है, देखो नेक्स्ट क्वेश्चन आपसे कह रहा है कि भारत में तीनों सेनाओं के मुखिया की नियुक्ति कौन करता है? जो भारत में तीनों सेनाएं हैं हमारी, जल सेना, थल सेना, वायु सेना, इन तीनों सेनाओं के जो मुखिया होते हैं उनकी नियुक्ति कौन करता है? आंसर कर देंगे राष्ट्रपति। ठीक है, भारत में तीनों सेनाओं के मुखिया की नियुक्ति कौन करता है? राष्ट्रपति करता है। नेक्स्ट क्वेश्चन आपसे कह रहा है पहला चीफ डिफेंस स्टाफ कौन था? पहला चीफ डिफेंस स्टाफ कौन था? General Bipin Rawat. Most important question है। नेक्स्ट क्वेश्चन आपसे कह रहा है वर्तमान में वायुसेना का अध्यक्ष कौन है? तो वर्तमान में वायुसेना का अध्यक्ष हो जाएगा एयर मार्शल विवेक चौधरी। ठीक है, विवेक चौधरी इनका नाम है, वायुसेना के अध्यक्ष हैं। ठीक है, वर्तमान में वायुसेना, याद रखिएगा वायुसेना का अध्यक्ष कौन है? Air marshal Vivek Chaudhary. Next question आपसे कह रहा है वर्तमान में जल सेना का अध्यक्ष कौन है? तो वर्तमान में जल सेना का अध्यक्ष हो जाएंगे जनरल मनोज पांडे, याद रखिएगा। ठीक है, जनरल मनोज पांडे जो है जल सेना के अध्यक्ष हो जाएंगे और वायुसेना के अध्यक्ष हो जाएंगे आपके air marshal Vivek Chaudhary. Next question आपसे कह रहा है भारतीय सेना में कितनी रेजिमेंट है? तो भारतीय सेना में कितनी रेजिमेंट है? 27 इन्फेंट्री रेजिमेंट है, इस पॉइंट को याद रखिएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन आपसे कह रहा है इंडियन आर्मी की स्थापना किसने की थी?
इंडियन आर्मी की स्थापना किसने की थी? कैप्टन जनरल मोहन सिंह ने। मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, कैप्टन जनरल मोहन सिंह ने इंडियन आर्मी की स्थापना की थी, याद रखिएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन आपसे कह रहा है पहला आर्मी डे कब मनाया गया था? तो हमसे बेसिकली पूछा गया 1949 में, ठीक है। मतलब कि आर्मी डे जो मनाया गया था वो 15 जनवरी को मनाया जाता है, इतना याद रखिए। आर्मी डे जो है 15 जनवरी को मनाया जाता है, लेकिन पहला आर्मी डे कब मनाया गया था? तो 1949, ठीक है, 15 जनवरी 1949 को मनाया जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन आपसे कह रहा है, देखो नेक्स्ट क्वेश्चन आपसे कह रहा है कि air power key to survival किसकी पुस्तक है? जो पुस्तक है air power key to survival किसकी पुस्तक है? आंसर कर देंगे सेवेरेस की, ठीक है, सेवेरेस की पुस्तक है air power key to survival. Most important question है, आपके पेपर में छप चुका है, याद कर लीजिए। थल सेना कैडेट कॉलेज कहाँ है? तो थल सेना कैडेट कॉलेज कहाँ पर है? देहरादून में। देखो इंस्टीट्यूट से क्वेश्चन आपके एग्जाम में बनने वाले हैं, बहुत सारे इंस्टीट्यूट हैं आपके जो सेना से रिलेटेड हैं। इसमें मैंने कुछ ही इंपॉर्टेंट को सिलेक्ट किया है। अगर आपके एग्जाम में कुछ ऐसा आ जाता है जो मैंने इस वीडियो में ना लिया है तो उसके लिए मैं माफ़ी चाहता हूँ, क्योंकि बहुत हैं, बहुत सारे क्वेश्चन बनाऊँगा तो आप भी बोर हो जाओगे, लेकिन मैंने इंपॉर्टेंट सारे इसमें ले लिए हैं, कुछ और रह गए तो मैं नेक्स्ट वीडियो में उसको कवर करूँगा, ठीक है। तो आप अपने पास से भी एक बार देख सकते हैं सारे इंस्टीट्यूट को, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन आपसे कह रहा है नेशनल defence एकेडमी कहाँ है? तो नेशनल defence एकेडमी जिसे एनडीए बोलते हैं तो वो हो जाएगी आपकी खड़गवासला में, ठीक है। खड़गवासला कहाँ पे है? पुणे में है, ठीक है। नेशनल defence एकेडमी कहाँ पर है? खड़गवासला, खड़गवासला आपके पुणे में है। नेशनल defence एकेडमी एनडीए कहाँ पर, इसकी जो defence एकेडमी है कहाँ पे, एनडीए कहाँ पर है? खड़गवासला पुणे में है, ठीक है। तो नेक्स्ट क्वेश्चन आपसे कह रहा है नेशनल defence कॉलेज कहाँ पर है? नेशनल defence कॉलेज कहाँ पर है? नई दिल्ली में, इसको याद रखिएगा। नेशनल defence कॉलेज कहाँ पर है? नई दिल्ली में है। सारे पॉइंट इंपॉर्टेंट मैंने इसमें सिलेक्ट किए हैं, कुछ भी फालतू नहीं है, एक भी पॉइंट को छोड़ना नहीं है। मैं ध्यान से सुनो मेरी बात को, एक भी पॉइंट को छोड़ना नहीं है, स्किप ज़रा भी नहीं करनी है। इंडियन मिलिट्री एकेडमी कहाँ है? तो इंडियन मिलिट्री एकेडमी आपकी हो जाएगी देहरादून में, ठीक है। इंडियन मिलिट्री एकेडमी हो जाएगी देहरादून में। राष्ट्रीय इंडियन मिलिट्री कॉलेज कहाँ पर है? तो राष्ट्रीय इंडियन मिलिट्री कॉलेज आपका हो जाएगा देहरादून में, ठीक है। राष्ट्रीय Indian military college, Indian military academy कहाँ पर है? दोनों देहरादून में, ठीक है। आर्म्ड सेंटर सैन्य प्रशिक्षण कहाँ स्थित है? आर्म्ड सेंटर सैन्य प्रशिक्षण कहाँ स्थित है? आंसर कर देंगे अहमदनगर, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन आपसे कह रहा है कि defence सर्विस स्टाफ कॉलेज कहाँ पर है? तो defence सर्विस स्टाफ कॉलेज आपका हो जाएगा विलिंगटन में, विलिंगटन, इसको याद रखिएगा, ठीक है। defence सर्विस स्टाफ कॉलेज कहाँ स्थित है? विलिंगटन में स्थित है, याद रखिएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन आपसे कह रहा है इन्फेंट्री स्कूल कहाँ स्थित है? मऊ में, ठीक है। इन्फेंट्री फैंट्री स्कूल कहाँ स्थित है? मऊ में स्थित है, याद रखिएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन आपसे कह रहा है पैरा टूर पर ट्रेनिंग स्कूल कहाँ स्थित है? पैरा टूपर ट्रेनिंग स्कूल कहाँ स्थित है? आगरा में, ठीक है। इसको एक छोटी सी ट्रिक मेरे दिमाग में आ रही है तो मैंने सोचा बता दे रहा हूँ। पैरा टूपर, टू से हम कहेंगे टूर पर, हम टूर पर ज़्यादातर कहाँ जाते हैं भाई? आगरा जाते हैं ताजमहल देखने, इससे याद कर लीजिए। पैरा टूपर टूर पर जाते हैं, ट्रेनिंग स्कूल कहाँ स्थित है? आगरा में स्थित है। क्या पैरा टूपर ट्रेनिंग स्कूल कहाँ स्थित है? आगरा में स्थित है। नेक्स्ट क्वेश्चन आपसे कह रहा है एयरफोर्स टेक्निकल कॉलेज कहाँ स्थित है? एयरफोर्स टेक्निकल कॉलेज कहाँ स्थित है? बेंगलुरु में स्थित है। नेक्स्ट क्वेश्चन आपसे कह रहा है एयरफोर्स एकेडमी कहाँ स्थित है? तो एयरफोर्स एकेडमी जो है, आपकी हैदराबाद में स्थित है, ठीक है। ये क्वेश्चन मैंने आपको सबसे पहले वाले वीडियो में भी करा दिया है, इससे अलग, ठीक है। एलिमेंट्री फ्लाइंग स्कूल कहाँ स्थित है? तो एलिमेंट्री फ्लाइंग स्कूल आपका बिदर में स्थित है, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन आपसे कह रहा है ISS Chilka नौसेना प्रशिक्षण संस्था कहाँ स्थित है? इसका पूरा नाम है ISS Chilka, नीचे लिख दिया है, भूल गया था इस वजह से। ISS Chilka नौसेना प्रशिक्षण संस्थान कहाँ स्थित है? भुवनेश्वर में स्थित है, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन आपसे कह रहा है, देखो नेक्स्ट क्वेश्चन आपके सामने आता है कि INS तासिर कार्स कहाँ स्थित है? INS तासिर कार्स कहाँ स्थित है? तो आंसर कर देंगे विशाखापट्टनम, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन आपसे कह रहा है कि इंडियन नेवल एकेडमी कहाँ स्थित है? तो इंडियन नेवल एकेडमी आपकी हो जाएगी कोची में, ठीक है। इंडियन नेवल एकेडमी आपकी हो जाएगी कोची में, याद रखिएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन आपसे कह रहा है थल सेना में फील्ड मार्शल के पद के बाद कौन सा पद आता है? मोस्ट इंपोर्टेंट क्वेश्चन है कि थल सेना में फील्ड मार्शल के पद के बाद कौन सा पद आता है। इस तरह से आपसे क्वेश्चन पूछेगा, बिल्कुल पूछेगा, 101% पूछेगा कि किस पद के बाद कौन सा पद आता है। तो मैंने शुरू के ले लिए हैं जो मुझे ज़्यादा इंपॉर्टेंट लगे। थल सेना में फील्ड मार्शल के पद के बाद कौन सा पद आता है? आंसर कर देंगे जनरल, ठीक है। जनरल के बाद कौन सा पद आता है? Lieutenant general. Lieutenant general के बाद आता है मेजर जनरल, मेजर जनरल के बाद आता है ब्रिगेडियर, ठीक है। हम थल सेना की बात कर रहे हैं अभी, ठीक है। थल सेना के ये क्रम से पद हैं, इनको देख लीजिएगा। फील्ड मार्शल का जो पद होता है उसको 5 सितारा रैंक पद भी कहते हैं, ठीक है। एक बात और यहाँ पे मैं बताना चाहता हूँ कि भारत पाकिस्तान 1971 का जो युद्ध हुआ था उस समय जो भारत के सेना अध्यक्ष थे ना, जो जनरल थे, थल सेना अध्यक्ष जो थे जनरल मानेकशॉ, ठीक है, उनको जो है फील्ड मार्शल का पद दिया गया था, जिनको बोला जाता है फील्ड मार्शल जनरल मानेकशॉ, ठीक है। फील्ड मार्शल जनरल मानेकशॉ जिनको बोला जाता है, तो वो व्यक्ति थे पहले जिनको यह फील्ड मार्शल का पद मिला था। नेक्स्ट क्वेश्चन आपसे कह रहा है कि वायुसेना में सर्वोच्च पद कौन सा होता है? तो वायुसेना में जो सर्वोच्च पद होता है उसको बोलते हैं marshal of the air force, ठीक है। Marshal of the air force प्राप्त करने वाले पहले व्यक्ति थे अर्जन सिंह, ठीक है, इस बात को याद रखिएगा। Marshal of the air force जो सबसे पहले इस पद पे जो नियुक्त हुए थे वो थे अर्जन सिंह।
Marshal of the air force के बाद जो वो आता है, क्या कहते हैं उसको, पद आता है वायुसेना में, उसको बोलते हैं air chief marshal. Air chief marshal के बाद जो पद आता है उसको बोलते हैं एयर मार्शल। ये 3 पॉइंट याद रखिए। नेक्स्ट क्वेश्चन आपसे कह रहा है कि नौसेना में सर्वोच्च पद कौन सा होता है? तो नौसेना में सर्वोच्च पद होता है admiral of the fleet. English Hindi mix हो गया, आप समझ लेंगे। Admiral of the fleet, admiral of the fleet का जो पद है अभी तक किसी को नहीं मिला गया है। ये जो तीनों पद होते हैं ना, तीनों नौसेना में, ये अस्थायी पद होते हैं, हर किसी को नहीं मिलते, किसी किसी को मिलते हैं, ऐसे समझ लें। मतलब कि एक उच्च श्रेणी पे, मतलब एक सम्मान, एक अलग सम्मान होता है इन पद पे जाने के बाद। तो एडमिरल ऑफ the fleet के बाद जो पद आता है नौसेना में उसको बोलते हैं एडमिरल। एडमिरल के बाद जो आता है उसको बोलते हैं वाइस एडमिरल, ठीक है। इन पॉइंटों को याद रखिएगा, ये पॉइंट आपसे 101% पूछेगा, मैं कह रहा हूँ आपसे, याद कर लेना। नेक्स्ट क्वेश्चन आपसे कह रहा है सेना में सबसे छोटा कर्मचारी कौन होता है? सेना की यहाँ पे हम बात कर रहे हैं थल सेना से, तो सेना में सबसे छोटा कर्मचारी हो जाएगा आपका सैनिक, जिसे हम आर्मी कहते हैं, जिसे हम थल सेना कहते हैं, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन आपसे कह रहा है वायुसेना का सबसे छोटा कर्मचारी होता है, तो वायुसेना का सबसे छोटा कर्मचारी हो जाएगा एयरक्राफ्ट मैन, जिसे हम वायु सैनिक बोलते हैं, ठीक है। बेसिक से क्वेश्चन है इसलिए मैं आपको फिर भी इंपॉर्टेंट है इस वजह से मैं बता रहा हूँ। नेवी या नौसेना का सबसे छोटा कर्मचारी कौन होता है? तो नेवी या फिर नौसेना का सबसे छोटा कर्मचारी हो जाएगा आपका सीमैन या फिर नौसैनिक जिसे हम बोलते हैं, ठीक है। अभी जो आपके क्वेश्चन यहाँ पे आए हैं बहुत इंपॉर्टेंट है, इनको आप ध्यान से देख लीजिएगा। थल सेना में कमीशनड ऑफिसर की प्रथम नियुक्ति किस पद पर होती है? जो थल सेना है, थल सेना में कमीशन ऑफिसर जो होते हैं उनकी प्रथम नियुक्ति किस पद पर होती है? आंसर लगा देंगे लेफ्टिनेंट पद पर होती है, ठीक है। लेफ्टिनेंट पद के बाद इनके जो है प्रमोशन होता रहता है, ठीक है। पद उन्नत होकर जो है ऊंची रैंक प्राप्त करते हैं। ऊंची रैंक में आप इसको ये जो है लेफ्टिनेंट पे इनकी नियुक्ति होती है, लेकिन ये फिर प्रमोट होते होते फील्ड मार्शल के पद तक भी जा सकते हैं, ठीक है। नौसेना में प्रथम नियुक्ति किस पद पर होती है? तो नौसेना में प्रथम नियुक्ति जो है सब लेफ्टिनेंट पद पर होती है, याद रखिएगा। बाद में पदोन्नत होकर सर्वोच्च पद एडमिरल पर भी नियुक्ति पा सकते हैं। सर्वोच्च पद एडमिरल पर अभी तक किसी भी नौसेना में, मतलब कि अभी तक जो है एडमिरल के पद पर कोई भी व्यक्ति नहीं गया है, इसलिए पा सकते हैं आगे आने वाली जो हमारी पीढ़ी है, ठीक है। वायुसेना में प्रथम नियुक्ति किस पद पर होती है? तो वायुसेना में प्रथम नियुक्ति जो है किस पद पर होती है? आंसर कर देंगे फ्लाइंग ऑफिसर, ठीक है। फ्लाइंग ऑफिसर पर जो है नियुक्ति होती है, बाद में पदोन्नत होकर वायुसेना अध्यक्ष तक भी जा सकते हैं। लास्ट क्वेश्चन रहेगा इस वीडियो का कि नई सैनिक भर्ती योजना, जिसको हम अग्निपथ योजना के नाम से जानते हैं, उसकी घोषणा जो है कब की गई थी? तो 16 जून 2022 को इसकी घोषणा की गई थी। अग्निपथ या फिर अग्निवीर से रिलेटेड आपके एग्जाम में क्वेश्चन आएंगे, याद कर लीजिएगा। अगर मैं नहीं करा पाता हूँ कुछ भी इससे रिलेटेड, मेरे से कुछ छूट जाता है तो आप उसको ज़रूर देख लीजिएगा, और वैसे मैं नेक्स्ट वीडियो में लेके आऊँगा, ठीक है। चैनल को सब्सक्राइब कर लेना, बेल आइकन को ऑन कर लेना और वीडियो को शेयर ज़रूर कर देना, आपसे मेरी रिक्वेस्ट रहेगी, ठीक है। कुछ नहीं चाहिए, बस आपसे एक शेयर चाहिए, और आपका जो एग्ज़ाम पेपर रहेगा वो मेरे व्हाट्सअप नंबर पर शेयर कर दीजिएगा, जिसके आंसर की मैं आपको नेक्स्ट वीडियो में बताने का प्रयास करूँगा। तो thanks for support, अल्लाह हाफिज़।